ताजा तरीन अप्लोट्स की नोटिफिकेशन हासिल करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में दिये गए घंटी के निशान को दबाना ना भूलें स्री एकादसी महात्म का था उत्पन्ना एकादसी ब्रत महात्म मार्ग सीश मास की कृष्ण पक्ष की एकादसी स्री सूत जी बोले हे मुनियो विधी सहित एकादसी महात्म को भगवान स्री कृष्ण ने कहा था भक्त जन ही इस ब्रत को प्रेम पूर्वक सुनते हैं और इस लोक में अनेकों सुखों को भोग कर अंत में स्री विश्नुपद को प्राप्त करते हैं स्री सूत जी ने कहा हे प्रभो इस एकादसी ब्रत का महात्म क्या है इस ब्रत को करने से क्या पुर्ण मिलता है और उसकी विधी क्या है सो आप मुझसे कहिए ऐसा सुनकर स्री भगवान ने कहा हे अर्जुन सबसे पहले हैमंत रितु के मार्ग सीष महिने में क्रिश्न पक्ष की एकादसी का ब्रत करना चाहिए दसमी की साम को दातों करनी चाहिए और रात को भोजन नहीं करना चाहिए एकादसी को सुबह संकल्प नियम के अनुसार कार करना चाहिए दोपहर को संकल्प पूर्वक इश्नान करना चाहिए इश्नान करने से पहले सरीर पर मिट्टी का लेपन लगाना चाहिए चन्नल लगाने का मंत्र इस्प्रकार है अस्वक्रांते रथक्रांते बिष्णुकांते बसुंधरे उब्रतापि बराहिना क्रश्ने नसतवाहुना म्रते के हर्मे पाप यन्मया पूर्वकम संचितम त्वयाहते न पापेना गच्छामी परमागतिम इस्नान के बाद धूप, दीप, नैवेद्य से भगवान का पूजन करना चाहिए रात को दीपदान करना चाहिए ये सतकर्म भक्ति पूर्वक करने चाहिए उस रात को नींद और इस्त्री प्रसंग को त्याग देना चाहिए एका दसी को दिन तथा रात्री में भजन सत्संग आदी सुब कर्म करने चाहिए उसी दिन स्रद्धा पूर्वक ब्रहमनों को दक्षना देनी चाहिए और उनसे अपनी गलतियों की छमा मांगनी चाहिए धार्मिक जनों को सुकल और कृषन पक्ष की दोनों एका दसीयों को एक सा समझना चाहिए उनमें भेद मानना उचित नहीं है उपर लिखी विदी के अनसार जो मनुष्य एका दसी का ब्रत का पालन करता है उनको संखोत धार तीर्थ एवं दर्सन करने से जो पूर्ण मिलता है वह एका दसी ब्रत के पूर्ण के सोलह में भाग के बराबर भी नहीं व्यतिपात योग में संक्रांती में तथा चंद्र सूर्य ग्रहन में दान देने से और कुरु छेत्र में स्नान करने से जो पूर्ण प्राप्त होता है वही पूर्ण मनस्ट को एका दसी का ब्रत करने से प्राप्त होता है जो फल देव पाठी ब्रहमणों को एक हजार गोदान करने से मिलता है उससे दस गुना अधिक पुर्ण एका दसी का ब्रत करने से मिलता है दस स्रेष्ट ब्रहम्णों को भोजन कराने से जो पुर्ण मिलता है वह एका दसी के पुर्ण के दसमे भाग के बराबर होता है निर्जल ब्रत करने का आदा फल एक वार भोजन करने के बराबर होता है उपरोक्त कोई सा एक ब्रत जरूर करना चाहिए एका दसी का ब्रत करने पर ही यग्य दान तप आदी मिलते हैं अन्य था नहीं मिलते अतहा एका दसी को अवस्य ही ब्रत करना चाहिए इस ब्रत में संक से जल नहीं पीना चाहिए मचली सूर तथा अन्न निरामिस भोजन एकादसी के ब्रत में भरजित है स्री एकादसी ब्रत का फल हजार यग्यों से भी अधिक है ऐसा सुनकर अरजुन ने कहा हे भगवान आपने इस एकादसी के पुर्णे को अनेक तीर्थों के पुर्णे से स्रेष्ट तथा पवित्र क्यों बतलाया है यह सब आप फिस्तार पूर्वक कहिए स्री भगवान बोले हे अरजुन सत्युग में एक महा भयंकर दैत्य हुआ था उसका नाम मुर्था उस दैत्य ने देवराज इंद्र आदी देवताओं पर विजय प्राप्त कर उन्हें उनके इस्थान से गिरा दिया तव देवेंद्र ने स्री महादेव जी से प्रार्थना की कि हे शिव शंकर अब हम सब देवता मुर्थ दैत्य के अत्याचारों से दुखित हो मृत्ति लोक में अपना जीवन ब्यतीत कर रहे हैं अन्य देवताओं की हालत का तो वर्णन ही नहीं कर सकता आप किर्पया करके इस महान दुख से छूटने का उपाय बतलाईए स्री संकर जी बोले हे देवेंद्र आप विश्नु भगवान के पास जाईए स्री देवराज इंद्र तथा अन्य देवता स्री महादेवजी के बचनों को सुनकर छीर सागर गए जहां पर स्री भगवान विश्नु सेश सैया पर सयन कर रहे थे स्री भगवान को सयन करते देखकर देवताओं सहत देवराज इंद्र ने इस्तुती की कि ये देवताओं के देव आप इस्तुति करने योगे हैं, आपको बारंबार प्रणाम है, हे दैत्यों के संगारक, हे मदशूदन आप हमारी रक्षा करें, हे जगन्नाथ समस्त दैत्यों से भैवीत होकर हम आपकी सरण में आए हैं, इस समय दैत्यों ने हमें स्वर्ग से निकाल दिया है और हम सब देवता प्रत्वी पर विचरण कर रहे हैं अब आप ही हमारी रक्षा कीजिए हे रक्षा कीजिए देवताओं के द्वारा करणा पूर्णबानी को सुनकर स्री विष्णु भगवान बोले हे देवताओं वह कौन सा द्यत्य है जिसने देवताओं को जीत लिया है श्री भगवान के इस अमरत रूपी बचनों को सुनकर देवराज इंद्र बोले हे नारायन प्राचीन समय में नाडी जंगम नाम का एक देत्य था उस देत्य की ब्रह्म बंस में उत्पत्य हुई थी उसी देत्य के पुत्र का नाम मुर्था उसकी राजधानी चंद्रावत उस चंद्रावती नगरी में वह मुर्णामक देत्य निवास करता है जिसने अपने बल से समस्त विश्व को जीत लिया है और सब देवताओं को देव लोक से निकाल कर उसने अपने देत्य कुल के इंद्र अगनी यम भरुन चंद्रमा सूर्य आदी लोकपाल बनाये हैं वह स्वयम सूर्य बनकर प्रत्वी को तापता है और स्वयम मेग बनकर जलकी वर्षा करता है अतहा आप उस बलसाली भयानक देत्य को मारकर देवताओं की रक्षा करें देवराज इंद्र के ऐसे वचन सुनकर स्री विश्नु भगवान बोले देवताओं मैं तुम्हारे सत्रूं का सीग्र ही संगहार करूंगा अब आप उस चंद्रावती नगरी को चलिए इस प्रकार भगवान बिश्नु देवताओं के साथ चल दिये उस समय देत्य पती मुर अनेकों देत्यों के साथ युद्ध भूमी में गरज रहा था युद्ध प्रारम होने पर असंख दानव अनेकों अस्त्रों सस्त्रों को धारण कर देवताओं से युद्ध करने लगे परन्तु देवता दैत्यों के आगे एक छण भी नहीं ठहर सके तव भगवान स्री विश्णु भी युद्ध भूमी में आ गए जब दैत्यों ने स्री भगवान विश्णु को युद्ध भूमी में देखा तो उन पर अस्त्र सस्त्रों का प्रहार करने लगे भगवान भी चक्र और गदा से उनके अस्त्र सस्त्रों को नश्ट करने लगे इस युद्ध में अनेकों दानव सदैव के लिए सो गए परन्तु दैत्यों का राजा मुर भगवान के साथ निश्चल भाव से युद्ध करता रहा भगवान भिष्णु मुर को मारने के लिए जिन जिन सस्त्रों का प्रियोग करते वे सब उसके तेज से नश्ट होकर उस पर पुष्पों के शमान गिरने लगते अनेक अस्त्र सस्त्रों का प्रियोग करने पर भी भगवान उसको न जीत सके वह आपस में मल युद्ध करने लगे भगवान विश्णु उस दैत्य से देवताओं के लिए सहस्त्र वर्ष तक युद्ध करते रहे परंतो उस दैत्य को जीत न सके अंत में भगवान विश्णू सांत हो करके बिश्राम करने की इच्छा से वद्र का आश्रम चले गए उस समय 48 कोस लंबी एक द्वार वाली है मवती नाम की एक गुफा में सयन करने की इच्छा से भगवान विश्णू उसमें परवेश कर गए हे अरजुन अतह मैंने उस गुफा में सयन किया वह दैत्य भी मेरे पीछे पीछे चला आया तव मुझे को सयन करता देखकर मारने को तैयार हो गया वह दैत्य सोचने लगा कि यह मैं आज अपने चिर सत्रू को मार कर सदैव के लिए निसकंटक हो जाऊंगा उसी समय मेरी देह से एक अत्यंत सुंदर कन्या दिब्वे वस्तर धार्ण करके उत्पन हुई और धैत्य के सामने आकर युद्ध करने लगी तो वह दैत्य आश्यर के साथ सोचने लगा कि यह ऐसी बलवान कन्या कहां से उत्पन हुई है वह दैत्य उस कन्या से लगातार युद्ध करता रहा कुछ समय बीतने पर उस कन्या ने क्रोध में आकर उस दैत्य के अस्त्र सस्त्रों के दो टुकडे कर दिये उस कन्या ने उसका रत तोड़ डाला तव तो वह दैत्य महान क्रोध करके उससे मल्युद करने लगा उस कन्या ने उसको धक्का मार कर मूर्शित कर दिया उठने पर उसका सिर काट लिया वह दैत्य सिर कटते ही प्रत्वी पर गिर गया और मृत्यू को प्राप्त हुआ अन्य समस्त दानब भी ऐसा देखकर पाताल लोग को चले गए जब भगवान विश्नु की निद्रा तूटी तो उस दैत को मरा देखकर अत्यंत आश्यर करने लगे और बिचारने लगे इस दैत को किसने मारा है तव वह कन्या भगवान से आपको मारने को तयार था तव मैंने आपके सरीर से उत्पन्ध होकर इसका बद किया है इस पर भगवान बो ले हे कन्या तूने इसको मारा है अतहा मैं तेरे उपर अत्यंत प्रसंढ हूँ तूने तीनों लोकों के देवताओं को सुखी किया है इसलिए तू अपनी इच्छ के अनसार बर्दान मांग। जो मनुष्य मेरे दिन तथा रात्री को एक बार भोजन करे वे धन धान्य से भरपूर रहें इस पर भगवान विश्नु उस कन्या से बोले हे कल्याडी ऐसा ही होगा मेरे और तेरे भक्त एक ही होंगे और अंत में संसार में प्रशिद्धी को प्राप्त होकर मेरे लोक को प्र इसलिए तेरा नाम भी एकादसी हुआ जो मनुष्य से इस दिन ब्रत करेंगे उनके समस्त पाप जड़ से नस्ट हो जाएंगे और अंत में मुक्ती को प्राप्त करेंगे तू मेरे लिए अव तीज आठे नौमी और चौदस से भी अधिक प्रिय है तेरे ब्रत का फल सब त वत्न सत्य है ऐसा कहकर भगवान उसी इस्थान पर अंतिरध्यान हो गए एकादसी भगवान के उत्तम बचनों को सुनकर प्रसन्न हुई भगवान बोले हे अर्जुन सब तीर्थों सब ब्रतों के फल से एकादसी बृत का फल सर्व स्रेश्ट है नौमी एकादसी ब्रत करन यह मैंने तुम से एकादसी की उत्पत्ति के बारे में बतलाया है। यह मैं बतलाया है।